और आपको बता दें कि यूनियन पदाधिकारियों की यह बैठक सी एम डी राजहंस उपाध्याय ने बुलाई है। तो हड़ताल खत्म करने को लेकर यह बैठक बुलाई गई है। सभी छह यूनियन के दो दो पदाधिकारी इस बैठक में मौजूद हैं। कर्मचारियों की मांगों को लेकर चर्चा की जा रही है बैठक में और माना जा रहा है कि मांगे माने जाने पर आज अनाउंसमेंट हो सकता है हड़ताल खत्म करने का। E D A Meghraj Singh Ratnu, F A Gopal Vijay इस बैठक में मौजूद हैं।
तो पिछले दो दिन से लोगों को भी परेशानियां हो रही हैं, लेकिन इस बीच सरकार की तरफ से पहल भी की जा रही है, लेकिन अभी तक कोई समाधान नहीं निकला। लेकिन अब जब बैठक हो रही है तो उम्मीद इसी बात की कि शायद हड़ताल खत्म हो जाए और तेरह सूत्री जो मांगे हैं शायद उनमें से किसी पर सहमति बने। काशी राम इस वक्त हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। काशी, क्या माना जाए कि आज की जो ये महत्वपूर्ण बैठक हो रही है उसके जरिए शायद समाधान निकले?
जी बिल्कुल, देखिए करीब सवा तीन बजे से ये बैठक शुरू हो चुकी है। रोडवेज की जो सी एम डी है राजहंस उपाध्याय, उन्होंने ये बैठक बुलाई है और इसमें बैठक में जो रोडवेज के सभी संगठन हैं, जो कि छह संगठन जो हड़ताल कर रहे हैं, C two, INTUC, AITUC, B J M M, retired कर्मचारी कल्याण समिति और रिटायर्ड कर्मचारी एसोसिएशन, इन इन छह संगठनों के जो पदाधिकारी हैं, सभी संगठनों से दो दो पदाधिकारी बुलाए गए वार्ता के लिए और रोडवेज सी एम डी राजहंस उपाध्याय इस वार्ता को कर रहे हैं और उनके साथ में ई डी ए हैं मेघराज सिंह रत्नू और एफ ए गोपाल विजय जो कि वित्तीय सलाहकार हैं रोडवेज के, वो भी मौजूद हैं। और जो रोडवेज की तेरह सूत्री मांगे हैं उनको लेकर चर्चा जारी है। चूँकि इन इनमें से एक बड़ी मांग जो थी कि डी ए दिया जाए रोडवेज के कर्मचारियों को दस फीसदी डी ए, उसको कल राज्य सरकार ने पूरा कर दिया था और रोडवेज प्रशासन ने इसे देने के आदेश भी कर दिए थे। और इससे करीब इक्कीस हज़ार जो रोडवेज कर्मचारी हैं और करीब पाँच हज़ार जो सेवानिवृत्त हैं उनको फ़ायदा मिलेगा, वो उन सबको इनके परिलाभ इसका जो डी ए है, बड़े हुए डी ए है, उसका फ़ायदा मिलेगा। तो वो एक बड़ी घोषणा जो थी रोडवेज प्रशासन ने पूरी कर दी है। और अब कर्मचारियों की बारह और अन्य मांगे हैं, अलग अलग मांगे हैं जिनको लेकर की चर्चा होनी है और उनमें सहमति बनने पर यह हड़ताल खत्म हो सकती है। रोडवेज के जो सी एम डी हैं उनको शायद राज्य सरकार ने अधिकृत किया है इस बात के लिए कि वो कुछ मांगों में जो कर्मचारियों की मांगे हैं उन पर सहमति जता सकते हैं। और जैसे कि सूत्रों से कुछ जानकारी मिल रही है कि एक फंड दे सकती है राज्य सरकार रोडवेज को, और वो फंड कितना होगा हालांकि ये क्लियर नहीं है, लेकिन इस तरह की संभावना है कि एक बड़ा फंड मिल सकता है रोडवेज प्रशासन को और इस पर सहमत किया जा सकता है कर्मचारियों को। हालांकि जो कर्मचारी हैं, जो कर्मचारी नेता हैं, वो चाहते हैं कि सातवें वेतन आयोग की घोषणा हो जाए, क्योंकि सरकार का चुनावी साल है और इस समय सरकार ज़्यादातर मांगे मानने को लिए मजबूर है।
जी
तो उस वजह से कर्मचारी सोच रहे हैं कि अगर ये हड़ताल हम जारी रखते हैं और राज्य सरकार को इसके लिए मजबूर कर सकते हैं कि वो उनकी मांगे माने और इसमें वो सातवें वेतन आयोग की घोषणा करवाना चाहते हैं, जो कि एक बड़ी पहल होगी। अगर ये मांगे मानी जाती है तो हड़ताल भी खत्म भी हो सकती है। हालांकि आज बारह रात रात बारह
काशी, ये तो तेरह सूत्री मांगों का आप जिक्र करें और उसमें जो सबसे महत्वपूर्ण है उसके बारे में आप बता रहे हैं, लेकिन सरकार किस मूड में है? सरकार क्या मांगे मानने की स्थिति में है? चुनावी साल का जिक्र आप भी कर रहे हैं और उनके ध्यान में भी है कि चुनावी साल है, लेकिन सरकार का मूड क्या कहता है?
देखिए, परिवहन मंत्री Younus khan ने अपने स्तर पर वार्ता नहीं की है। इसका मतलब ये लगता है कि शायद राज्य सरकार पूरी तरह से इस प्रकरण में को लेकर अभी गंभीर, इतने ज़्यादा गंभीर नहीं है और पॉजिटिव रुख नहीं है। लेकिन उन्होंने रोडवेज सी एम डी को इसके लिए अधिकृत किया है, तो उससे ये भी माना जा सकता है कि रोडवेज सी एम डी को उन्होंने कुछ आ, आ, कहा, इस तरह का संदेश दिया है कि कुछ मांगों को माना जा सकता है कर्मचारियों की, तो वो कौन कौन सी मांगें मानी जा सकती है इसका खुलासा तो बैठक के बाद ही हो पाएगा। और दूसरी तरफ अगर ये आ, उनकी मांगों पर सहमति नहीं बनती है, कर्मचारियों की मांगों पर सहमति नहीं बनती है, तो ये हो सकता है कि कर्मचारी हड़ताल जारी रख सकते हैं और इसे आगे भी बढ़ाया जा सकता है।
जी
रात बारह बजे तक की हड़ताल पहले से।
चलिए काशी, हमें थोड़ा इंतजार करना होगा कि मांगों पे सहमति बनती है और उसके बाद ये हड़ताल खत्म होती है या फिर नहीं। दर्शकों को हम आगे भी अपडेट करने वाले हैं। फिलहाल शुक्रिया।